नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज और मैं हूँ आपके साथ साहे बली देश में निव मोटर वैकिल आक्ट लागू हो गया है इधर बिहार में लगतार इस तरह के घटनाय सामने आ रही है जब इस नए मोटर वैकिल आक्ट के तहर कारवाई हो रही है पुलिस और पब्लिक में भीडंत भी हो रही है पुलिस और पब्लिक के भीडंत की कई वीडियो वाइरल है इस बीच बिहार के ही बकसर जिले से एक और वीडियो बहुत ही तेजी से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है आप इस वीडियो को अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं दरसल इस वीडियो में एक दारोगा साहब है एसाई है और एक आम आदमी है जिनके बीच में ये तीखी नोक जोक हो रही है आप देखिए तस्वीरों में दारोगा जीने कॉलर पकड़ रखा है और कह रहे हैं कि तुम मेरे उपर कारवाई करवाओगे तुम मुझसे इस तरह की बाते क वो उनके उपर चिला रहे हैं आपको इस वीडियो के बारे में अगर बताएं तो सोशल मीडिया पर जो ये वीडियो वाइरल हो रही है उसमें जो दी गई जानकारी है उसके मुताबिक बिहार के बकसर जिले के आई टी आई मैदान की ये घटना है जहां पर राज कमल उर्फ बड़े सिंग को नगर थाना बकसर के दारोगा रोशन सिंग जो बीना हेलमेट के बाइक चला रहे थे उन्होंने ऐसी घटना उनके साथ अंजाम दी है तो दारोगा साब से बस इतना ही पूछा गया था कि आखिर आपने हेलमेट क्यों पहना फिर उसके बाद जो व द्रया उनसे हाथा पाई करने लगे और जूजने लगे अभी का जो अपडेट यह है कि दारोगा को बकसर SP ने सस्पेंड कर दिया है दरसल यह जो कारवाई हो रही थे पूरी उस पूरी कारवाई में आपको वीडियो देख करके समझ में आ जाया कि आखिर उस वक्त चल क् कि वो क्या कर रहे हैं बीच सड़क के उपर कॉलर पकड़ करके यूवक को घसीट रहे हैं और उसे बत्तमीजी से बात कर रहे हैं तो बिहार में ट्राफिक नियमों को ले करके इस तरह की घटना है सामने आ रही है देश में कई तरह के वीडियो भी वाइरल हो रहे हैं और लाइस बीच यह बिहार के बकसर जीले से वीडियो वाइरल हुआ है फिलहाल बकसर एस पी ने कारवाई करते हुए उसको सस्पेंड कर दिया है जो आरोपी दरोगा है आप लाइफ सीटी साथ बने रही है आपको बिहार समय देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार झाल